बहुत स्वागत है आपका। Chhattisgarh में वोटिंग हो चुकी है, नेताओं की किस्मत ईवीएम में बंद हो चुकी है, तीन दिसंबर का इंतजार है। अब इंतजार में क्या किया जाए? अंताक्षरी तो खेल नहीं सकते, बैठे बैठे क्या कर रहे हैं, करना है कुछ काम, तो अंतराक्ष अंताक्षरी खेली नहीं जा सकती, लिहाजा दावे जरूर किए जा रहे हैं। कांग्रेस बीजेपी दोनों पार्टियां जीत के दावे कर रही हैं, तो जुबानी जंग लगातार तेज हो रही है। किसके दावों में कितना दम है, इसी पर आज चर्चा भी होगी। आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। ही Chhattisgarh का जनादेश ईवीएम में कैद हो गया है, लेकिन जुबानी जंग में कहीं कोई कमी नहीं है। लगातार दावे किए जा रहे हैं और दूसरों के दावे का दम निकालने की कोशिश हो रही है। ऐसा लगता है कि तीन दिसंबर के इंतजार में दावों के दिन बीत रहे गिन गिन का मामला है। पहले रिपोर्ट देखिए, फिर चर्चा करेंगे। दावों के दिन बीत रहे गिन गिन, अपने अपने वादे कैसे कैसे दावे, अनुमान का दौर, कयासों का बाजार, बार बार बदल रहा सट्टा बाजार। तो जब फलौदी सट्टा बाजार ही बार बार बदल रहा हो तो अंदाजा लगा लीजिए कि नेताओं के दिल की धड़कनों का हाल क्या होगा, फिर चाहे कांग्रेस हो या बीजेपी। हालांकि बयानी बमबारी के साथ साथ जीत के दावे और दूसरे को बेदम दिखाने का सिलसिला लगातार जारी है। जनता का आदेश तो कुछ दिन में साफ हो ही जाएगा, लेकिन उससे पहले जारी बयानबाजी भी दिलचस्प है। राजस्थान में प्रचार से लौटे सीएम bhupesh baghel ने कहा कि Chhattisgarh के साथ साथ MP और राजस्थान में भी कांग्रेस की सरकार बन रही है।
जितने लोगों से बात हुई उसमें सरकार बनेगी कांग्रेस की, ये तो दिख रहा है। Madhya Pradesh भी, अब Chhattisgarh तो बनेगा ही, Madhya Pradesh और राजस्थान में भी सरकार बनेगी।
बीजेपी कहां खामोश रहने वाली थी। पब्लिक का फैसला आने से पहले अपना मनपसंद फैसला सुनाया जा रहा है। बीजेपी की तरफ से भी दावा कि कांग्रेस से तंग आ चुकी पब्लिक ने बंपर वोटिंग की है और बीजेपी को जीत का आशीर्वाद दे दिया है।
नौजवान हो, किसान हो, महिला हो, सब लोगों ने इस बार भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान किया है और हमें भरोसा ही नहीं बल्कि पूरा विश्वास है कि जब 3 दिसंबर को मतगणना होगी, भारतीय जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत Chhattisgarh में मिलेगा, भाजपा का कमल खिलेगा और भाजपा की सरकार Chhattisgarh में बनेगी।
कुछ महीनों पहले कांग्रेस का एक तरफा माहौल बताने वाले जानकार फिलहाल खामोश हैं। अंदाजा सभी लगा रहे हैं, अनुमान सभी लगा रहे हैं, कयास सभी लगा रहे हैं, लेकिन Chhattisgarh की कुर्सी पर दावा सिर्फ दोनों दल दिखा रहे हैं। ऐसा लगता है कि नेता भी दिन गिन रहे हैं तीन दिसंबर आए और जनता का फैसला उन्हें पता चल जाए। फिलहाल तो इंतजार करिए और इस जबानी जंग का मजा लीजिए। Bureau report, news 18।
तो अनुमान का दौर चल रहा है, कयासों का बाजार चल रहा है। एक आपने नाम अक्सर सुना होगा, सट्टा बाजार, इस तरह की खबरें भी आपने देखी होंगी। दरअसल ये जो सट्टा है ये भारत के शेयर बाजार से लेकर क्रिकेट के मैदान तक अपने प्रोडक्शन दिखाता रहता है, ऐसा मोटा मोटी समझ लीजिए। उससे भी अंदाजे और ये सब लगाए जाते हैं। ऐसा ही एक फेमस सट्टा बाजार है, है तो वो जगह राजस्थान में फलौदी बाजार, पर वहां के जो प्रेडिक्शंस होते हैं उस पर भी लोग दावे जता देते हैं। तो ये तमाम परिस्थितियां हैं। तीन तारीख को थोड़ा इंतजार, अभी दिन है, सभी इंतजार कर रहे हैं। इंतजार के बीच में तरह तरह के दावे किए जा रहे हैं। सट्टा बाजार का मैंने जिक्र क्यों किया वो भी आगे आप समझ जाएंगे। दो बेहद खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मेहमानों से आपका तारुफ करवा देते हैं और इसके बाद चर्चा का दौर शुरू करेंगे। धनंजय सिंह ठाकुर साहब हमारे साथ जुड़े हुए, बहुत बहुत स्वागत है ठाकुर साहब का। इसके अलावा राजीव चक्रवर्ती साहब बीजेपी से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, चक्रवर्ती साहब का भी बहुत बहुत स्वागत। और लगातार आपने दोनों को ही बड़ी ऊर्जा से अपनी अपनी पार्टी का पक्ष रखते देखा होगा। सबसे पहले ठाकुर साहब आपके पास मैं आता हूं। राजस्थान से लौटे हैं सीएम साहब, उन्होंने कहा कि सरकार बन रही है, Chhattisgarh तो Chhattisgarh, Madhya Pradesh और राजस्थान में भी वो दावा कर रहे हैं। ठाकुर साहब।
देखिए, निश्चित तौर पर जिस प्रकार से पूरे देश में कांग्रेस की लहर दिख रही है, कांग्रेस के पक्ष में माहौल दिख रहा है और केंद्र की भाजपा सरकार से पूरे देश की जनता त्रस्त हो चुकी है, तो Madhya Pradesh में, Chhattisgarh में और राजस्थान में पुनः कांग्रेस सरकार बन रही है। तेलंगाना में भी हम सरकार बनाएंगे और Chhattisgarh में कांग्रेस पचहत्तर से अधिक सीट जीतकर सरकार बनाएगी। इसका कारण भी है क्योंकि पाँच साल में हमने जनता के हर वादे को पूरा किया है और इन चुनाव के दौरान जो कांग्रेस ने घोषणा पत्र जारी किया है उस प्रदेश के हर वर्ग ने भरोसा किया है और मोदी की गारंटी को तो सड़कों में बिखरते हुए हमने देखा है, कूड़े के ढेर में देखा है। तो निश्चित तौर पर हमारी यहाँ सरकार बन रही है, मध्य प्रदेश में सरकार बन रही है और राजस्थान में मतदान होना वहाँ बनेगी।
हाँ ठाकुर साहब, एक एक सवाल था, मिजोरम छोड़ दिया आपने।
मिजोरम, मिजोरम भी हमारे, हमारे जो गठबंधन के सरकार मिजोरम में बनेगी, हमारी सरकार गठबंधन के साथ।
जी जी जी, चलिए राजीव चक्रवर्ती साहब लगातार जुड़े हुए। राजीव चक्रवर्ती साहब, तीन राज्यों के नाम उन्होंने गिनाए और आप जमकर मुस्कुराए। जी
जी जी, ये देखिए कहावत है मुंगेरी लाल के हसीन सपने और शेख चिल्ली की तो बचपन से कहानियां बड़ी प्रसिद्ध थी। ठीक है, लेकिन लोकतंत्र में है, हम सम्मान करते हैं, हमारे प्रतिद्वंदी है, लेकिन प्रतिद्वंदी को ये ध्यान रखना चाहिए कि पाँच वर्ष जब Chhattisgarh में सरकार थी तो कितने घोर घपले, अत्याचार, भ्रष्टाचार के रूप में ये सरकार का अमिट छाप छूटा जनता के मन में कि जहाँ पे कोई कार्यालय ऐसा नहीं जहाँ भेंट पूजा के बिना कोई काम नहीं होगा। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण रहा और जनता ने भी देखा कि किस प्रकार से यहाँ पे क्राइम का रेट बढ़ा, एफआईआर नहीं लिखी जाती। तो उसके बाद एक जनाक्रोश कांग्रेस सरकार के खिलाफ था, जिसे आप लोग अपनी भाषा में कहते हैं कि एंटी इनकम्बेंसी, तो वो Chhattisgarh में बहुत चढ़, बढ़ चढ़ कर बोला। और दूसरी बात ललित जी कि जो हमने पंद्रह साल में विकास का मॉडल दिया था, वो विकास के मॉडल लोगों ने याद रखा, उसे याद रखते हुए लोगों ने मतदान किया। रही बात Madhya Pradesh की, तो Madhya Pradesh में सरकार दोबारा बन रही है और हैट्रिक हो चुका है और दोबारा फिर से बनने जा रही है, क्योंकि जिस प्रकार से पूरे Madhya Pradesh के लोगों ने देखा कि Madhya Pradesh का विकास का मॉडल किस तरह से आगे बढ़ा।
ये बड़ी हैरत की बात है चक्रवर्ती साहब, ऐन वक्त पर सारे बड़े नेताओं के चेहरे पीछे कर दिए गए, गारंटी और वोट फिर प्रधानमंत्री जी के नाम पर मांगे गए।
और एक बात ललित जी सबसे महत्वपूर्ण, नहीं देखिए, प्रधानमंत्री जी हमारे परिवार के मुखिया हैं और वो भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं। तो जब कोई जो जब कोई बड़े परिवार में कोई काम होता है तो सारे लोग मिलके उसको करते हैं और उनका तो योगदान उनके निर्देशन में काम करता है।
ठीक।
क्या rahul gandhi जी के निर्देशन में कांग्रेस का काम नहीं होता? तो निश्चित रूप से ये हमारी परिपाटी है और हर चुनाव में अलग-अलग मुद्दे रहते हैं।
ठीक जी।
तो जितने भी राज्य है निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है और इसके कोई रोक नहीं सकता।
जी, तो तेलंगाना का भी आप दावा कर देंगे?
नहीं, तेलंगाना का मैं दावा नहीं कर सकता, लेकिन वहां हम अच्छी स्थिति में हैं और हो सकता है कि हम सरकार बना लें।
जी जी जी, चलिए चलिए, ठाकुर साहब भी लगातार
ये तो एक सीट जीतने पे दावा कर देते हैं ललित जी।
<laughs> जी, ठाकुर साहब बोलिए प्लीज।
ललित जी, भारतीय जनता पार्टी तो ऐसा है ना, एक सीट जीतकर बोलते हैं हम सरकार बनाएंगे करके।
जी चक्रवर्ती साहब, एक सीट पर सरकार बना लेते हैं आप लोग।
जी नहीं नहीं, वो ऐसा नहीं है। ये तो कांग्रेस पार्टी है जिन्होंने लोकतंत्र का अपहरण किया था, चौहत्तर में सौ बार चुनी हुई सरकारों को बर्खास्त किया था।
देश, देश ने देखा है, देश ने देखा है,
उस बात को लोगों ने ध्यान रखा कि चुनी हुई सरकारों को किसने बर्खास्त किया।
देश ने देखा है Madhya Pradesh में, Madhya Pradesh में जनमत में अतिक्रमण करके शिवराज सिंह सर, मुख्य सरकार बनाया गया।
लोगों तो धनंजय भाई, आप थोड़ा, मैं आपसे ये निवेदन कर रहा हूं, जो सौ बार आपकी सरकार ने जो चुनी हुई, नहीं नहीं, उसके बारे में बताइए ना, जो आपने आपातकाल लगाया, सरकारों को बर्खास्त कर दिया, उसके बारे में बताइए।
Madhya Pradesh में, Madhya Pradesh में, Madhya Pradesh में अतिक्रमण किया गया है। और महाराष्ट्र में तो महाराष्ट्र की जनता सोई हुई थी और वहां मुख्यमंत्री का शपथ दिला दिया आधे घंटे के लिए। तो भारतीय जनता पार्टी ना, ना तो लोकतंत्र का सम्मान करती है, ना संविधान का, ना जनमत का।
नहीं तो ठीक है, जब जनादेश स्पष्ट नहीं होता है तो ऐसे ही होता है। नहीं नहीं धनंजय जी, चीजों को समझिए, जब जनादेश स्पष्ट नहीं होता है तब ऐसा होता है।
क्या एक पार्टी में जनादेश, एक सीट में जनादेश, बंद, बैलेट पे भरोसा नहीं, बंदूक लगा के, केंद्रीय एजेंसियों का बंदूक लगा के सरकार बनाना, बैलेट पे भरोसा नहीं है क्या आपको?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, जनादेश स्पष्ट नहीं होता है जब पार्टियों के अंदर में भगदड़ होता है। देखिए, आपके पार्टियों में भगदड़ मचा Madhya Pradesh में, तो हमको नहीं, भगदड़ मचा तभी अलग चले गए ना, संवित सरकार नहीं बनी थी।
हमारे कोई भगदड़ नहीं है, आपके यहाँ पता नहीं, आपके यहाँ तो भाजपा ही गायब है, आपके यहाँ भाजपा ही गायब है।
ललित जी बता दीजिए, 1970 के दशकों।
मोदी की गारंटी, मोदी की गारंटी कर रहे हैं, भाजपा कहीं नहीं है।
में संवित सरकार बनी थी मध्य प्रदेश में, कांग्रेस के लोग तब से कांग्रेस के ऊपर भरोसा नहीं करते।
अरे आप क्या भाजपा ही कहीं नहीं है, आप सरकार दूर की बात है, मोदी की गारंटी, मोदी की गारंटी चिल्ला रहे, भाजपा ही गायब है।
और कांग्रेस के लोग भाई महाराष्ट्र में एनसीपी बना लिए, बंगाल में तृणमूल कांग्रेस बना लिया, फिर जो YSR रेड्डी है उन्होंने आंध्रा में अपनी पार्टी बना ली।
एक सीट में, एक सीट में, एक सीट में सरकार बनाने का दावा करने वाले लोग ना ये लोकतंत्र का सम्मान करते, ना संविधान का, जनमत का।
तो रेड्डी साहब हो या चंद्रशेखर है, ये तो कांग्रेस के ही लोग थे।
ये शक्तियों को, शक्तियों जो केंद्रीय शक्तियां हैं
तो कांग्रेस के अंदर भगदड़ है तो हम क्या
ठीक
उनसे तो ये लोकतंत्र पर
करें? और लोकतंत्र
ठीक ठीक ठीक।
अतिक्रमण करते हैं,
का तकाजा है।
ठाकुर साहब, अरे एक बेहद खास मेहमान जुड़ गए, उनका
ये अतिक्रमणकारी लोग हैं,
सौ बार
भी तारुफ करवा
ये अति, ये
सरकार किसने बनती है?
देते हैं, राजीव चक्रवर्ती
कांग्रेस
भारतीय जनता पार्टी
साहब।
ने बनती है।
अरे हो जाता है, कई कई जगह राज्यपाल उठ जाते हैं, भोर में उठने की आदत होती है, अब उठ जाते हैं तो उन्होंने कहा क्या किया जाए, चलो शपथ दिला देते हैं, ठीक है, आएंगे उस पर, लंबा चौड़ा इतिहास है उसका।
अतिक्रमणकारी लोग हैं ये लोग। जनता सोई है, महाराष्ट्र की जनता को पता नहीं कि मुख्यमंत्री शपथ ले लिए, इतना डर किस बात का था?
अरे बहुत खास मेहमान जुड़ गए, संजीव गुप्ता साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आ, गुप्ता सर थोड़ी देरी से जुड़े, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और आप लगातार देख ही रहे हैं, तीन तारीख का इंतजार भी करना है, दावे भी करना है। आ, बड़े बिखरे बिखरे से प्रिडिक्शंस आ रहे हैं। एक बड़ा फेमस सट्टा बाजार है संजीव सर, फलौदी बाजार, वो आज कुछ बता रहा है, कल कुछ बता रहा है, बड़े भ्रम की स्थिति बन गई है। संजीव जी।
जी आ, सर ये देखिए ऐसा है कि भारत के लोकतंत्र को कोई सट्टा बाजार तय नहीं कर सकता है। अगर सट्टा बाजार ही तय करता तो फिर चुनाव क्यों होते?
<laughs>
सट्टा बाजार भी कह देते कि आप बता दीजिए किसकी सरकार बन रही है, फिर वो हमको बता देते और हम शपथ दिलवा देते मुख्य प्रधानमंत्री।
जी <laughs> ठीक
तो सट्टा बाजार तय नहीं करता है, ये अपनी अपनी चीजें हो सकती है। लेकिन हाँ, ये सच है कि इस बार का जो चुनाव है बड़ा वो नेक टू नेक रहा, बड़ा टफ रहा, दोनों ही पार्टियां उसमें जी जान से जुटी हुई। और मुझे ऐसा लगता है कि तीन तारीख का इंतजार सबको है, मुझे भी है, आपको भी है, और उसके बाद ही पता चल पाएगा कि क्या होगा।
जी,
क्योंकि देखिए पहले जैसे हम प्रेडिक्शन कर सकते थे कि कांग्रेस की सरकार बन रही है, कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है, सरकार फिर से आ रही है या फिर से बदल रही है, ये इस बार मुझे नहीं लगता कि कोई भी जो राजनीतिक मामलों के जो जानकार हैं वो एकदम स्पष्ट तौर पे कह सकते हैं कि सरकार फिर से आ रही है या सरकार जा रही है, या कांग्रेस फिर से आ रही है या कांग्रेस जा रही है, या भाजपा आ रही है, भाजपा फिर से पहले जैसे सीट उसे गेन करेगी कि फिर उतनी ही सीट पे।
हम्म हाँ, क्या इसकी वजह यह भी है कि कॉमन प्रेडिक्शन होता था पहले कि भैया पब्लिक निकल कर आई है, बम्पर वोट उसने कर दिया तो वो नाराज है, एंटी इनकम्बेंसी है, सत्ता विरोधी लहर है, पर वो प्रोडक्शन तो पिछले पांच तकरीबन तीन से चार चुनाव ऐसे हो चुके हैं कि वो एकदम गड़बड़ा रहे हैं उस तरह के प्रोडक्शन। मतलब वो जो ऊंट है जिसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं कि किस करवट बैठेगा, वो ऊंट खुद कंफ्यूज हो चला है। सर
नहीं, वो ऊंट ऊंट को खुद ही पता नहीं है कि मैं किस तरफ बैठूंगा।
जी।
देखिए क्या होता है कि आज से पांच साल पहले जो चुनाव हुआ था दो हज़ार अठारह में, तो एक तय था कि सत्ता विरोधी लहर है। उस समय तो बहुत सारे लोग जो है, जो राजनीतिक मामलों के जानकार हैं, वो कह देते थे कि भाई इस बार तो लग रहा है कि सरकार बदलने वाली है, raman singh की सरकार जाने वाली है, ऐसा वो एकदम स्पष्ट तौर पे कह रहे थे, बहुत सारे लोग कह रहे थे, टीवी के डिबेट में भी कुछ पत्रकार जो है वो कह रहे थे।
जी जी।
लेकिन इस बार देखिए मतदाता जो है वो खामोश है इस चुनाव में।
हाँ।
मैंने एक चीज महसूस किया है कि जो अभी जो चुनाव हुआ है, विधानसभा का जो चुनाव हुआ है, उसमें मतदाता खामोश है। मैं बहुत लोगों को टटोलने की कोशिश किया तो वो स्पष्ट तौर पे कहने की कोशिश नहीं कह रहे हैं। और देखिए ये एक मैं और भी बता दूं कि आप भी पत्रकार हैं, मैं भी पत्रकार हूं, तो हमारे सभी लोगों से संबंध होते हैं, अधिकारियों से संबंध होते हैं, नेताओं से संबंध होते हैं, दोनों भाई साहब बैठे हैं उनसे भी मेरे काफी अच्छे संबंध हैं। तो मैंने एक चीज महसूस किया कि जब हम किसी से जब खुल के बैठते बात करने की कोशिश करते हैं, गैर राजनीतिक जो भी लोग हैं, राजनीतिक दल तो खैर अपनी बात कहेंगे कि बोले कि भारतीय जनता पार्टी कहेगी कि मेरी सरकार आ रही, कांग्रेस वाले कहेंगे कि हमारी सरकार बरकरार रहेगी, वो तो खैर वो स्वाभाविक है, उनको कहना भी चाहिए।
हाँ। ठीक।
लेकिन जो अधिकारी वर्ग जो हमसे जो बात करते थे वो एक दबे छुपे जुबान में कह देते थे कि यार की सरकार जा रही या सरकार बरकरार रहेगी या जो भी है, वो इस बार वो नहीं कह पा रहे हैं, वो भी बहुत खुल के कुछ बात करने से बच रहे हैं।
हाँ। हाँ।
तो मुझे कि तीन तारीख का इंतजार सबको करना चाहिए, सभी को।
जी जी। जी। मतलब ब्यूरोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी का जो प्रोडिक्शन जो पर्सनल लेवल पे हो जाया करता था, इस बार वहां से भी नहीं आ रहा है। जबकि ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो सीधे चीजों से जुड़े होते हैं, देखते हैं। ठाकुर साहब भी लगातार बने हुए, चक्रवर्ती सर साहब भी हमारे साथ बना बने हुए हैं। राजीव जी, एक सवाल, आपने एंटी इनकम्बेंसी का जिक्र किया। आ, एक वजह यह रही कि शहरी इलाकों में वोटर कम निकला, ग्रामीण और आदिवासी इलाकों में बंपर वोटर निकला, वो पहले से निकलता आ रहा है। इसके बावजूद आपको लगता है कि आप सरकार बनाने जा रहे हैं, कोई खास वजह?
देखिए, शहरों के लोग जो होते हैं आमतौर पर, वो मैं भी पिछले राजनीति में पिछले कई मतलब चार पांच दशकों से हूँ, वो थोड़े उदासीन रहते हैं। और दूसरी बात है कि निश्चित रूप से मैं स्वीकार करता हूं कि हमने चुनाव आयोग को, हमने भी, कांग्रेस ने भी, आम आदमी पार्टी ने भी बहुत आग्रह किया था कि मतदान की तिथि बढ़ाई जाए, जिस प्रकार राजस्थान में बढ़ाई गई है। तो एंड चुनाव के समय भाई दूज का माहौल था और शहर के लोग जो दिवाली के पर्व में अक्सर पर्यटन के लिए जाते हैं या अपने बहनों के यहाँ जाते हैं।
हाँ।
फिर बहुत सारे पर्व की वजह से ऐसा हो सकता है कि चुनाव आयोग ने कहा कि नहीं, हमारी तैयारी हो चुकी, अब हम आगे नहीं बढ़ा सकते हैं, हमने गाड़ियों को अधिग्रहित कर लिया है, हमने टेंट का बंदोबस्त कर लिया है।
ठीक
तो मुझे ऐसा लगता है कि जो कम से कम 12 से 13 प्रतिशत, ये बहस का मुद्दा नहीं हो सकता है, धनंजय जी मुझसे इसे स्वीकार करते होंगे, तो 12 से 15 प्रतिशत मतदाता वो बाहर थे, शहर के बाहर थे, ये एक है।
ठीक ठीक
और एक उनका ट्रेंड है कि बहुत ज़्यादा वो उदासीन रहते हैं। तो लेकिन कुल मिलाकर उसके बावजूद भी एक एंटी इनकम्बेंसी शहर के अंदर भी देखा गया है जो 60 तक पहुंचा। अगर 10 प्रतिशत वो और 10 प्रतिशत जो पर्यटन के लिए जाते हैं, तो कुल वो मतदान अगर पकड़ लेते हैं तो उसके बावजूद भी शहर के अंदर भी एंटी इनकम्बेंसी वो राजस्थान में भी आपको दिखने मिलेगी और Chhattisgarh में भी वो हुआ है।
ठीक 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 ठीक। धनंजय जी, आपके पास मैं आना चाह रहा हूं। कई सीट ऐसी रही ठीक है, राजनीतिक दल मना कर देते हैं कि आ, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन जैसे भगत साहब की सीट है, लखमा साहब की सीट है, कई जगह से विरोध की बातें आई, कई जगह से कहा गया कि नहीं नहीं आप यहाँ सभा मत लीजिए, इस तरह की नाराजगी वो भले ही खारिज की जाए, पर यह तो तय है कि कई दिग्गजों की सीट फंसी रही और अभी भी फंसी हुई नजर आती है। ठाकुर साहब।
देखिए ललित जी, अगर आप चुनाव लड़ने जा रहे हैं तो चुनाव आपके जो पाँच साल के जो काम है उसके साथ आपका परीक्षा समझिए, जनता आपको उसमें अंक देती है, आपको मतदान करके आपके पक्ष में आपको प्रमाण पत्र देती है।
हाँ। जी।
और चुनाव हमेशा से फंसा ही होता है, कोई भी चुनाव ऐसा नहीं होता है कि जनता कोई भी प्रत्याशी ये बोल सके कि मैं चुनाव फंसा नहीं हूँ। जिस दिन अगर ये प्रत्याशी सोचना शुरू कर दे कि मैं एक तरफा हूँ, मैं समझता हूँ ये सबसे उसके लिए कठिन कार्य समय होगा।
बिल्कुल सहमत हूँ मैं।
तो हमारे जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं उन्होंने जनता के बीच गए हैं, जनता जनता कांग्रेस घोषणा पत्र भरोसा की है, सरकार के कामों भरोसा की है और हमें पूरा विश्वास है, चाहे वो भगत जी हो चाहे कवासी लखमा जी हो, वो बड़े अंतरों से चुनाव जीतेंगे, क्योंकि दोनों अपने क्षेत्र में लोकप्रिय नेता हैं।
ठीक
और बहुत सारी सीटों की हम बात कर लेते हैं, जैसे लोरमी में खबर मिली है, लोरमी जहां से भाजपा के प्रदेश वाले चुनाव लड़ रहे हैं वो बहुत बुरी तरीके से हार रहे हैं, ऐसी भी खबर आई हुई है।
ठीक। नहीं, वो सवाल मैंने दरअसल इसलिए किया, आपने बहुत अच्छी बात कही कि एग्जाम वाली बात आपने कही, मैं यही जानना चाह रहा था कि आंसर शीट पब्लिक क्यों खींच रही है, कम से कम आंसर तो लिखने दे। मैं रोक रहा हूं सर आपको, वक्त कम है। Sanjeev sir, last final comment के लिए मैं आपके पास आ रहा हूं कि आ, किस तरह की जो पेचदार परिस्थितियां बनी हैं। एक और बात जिसे आमतौर पर यह माना जाता है Madhya Pradesh Chhattisgarh दोनों की राजनीति में कि भाई दो दलीय व्यवस्था है। सालों पहले इसी तरह की चीजें पंजाब के बारे में कही जाती रही, गुजरात के बारे में कही जाती रही, पर आम आदमी का जो पैटर्न है, पहले अंदर जाना फिर सेंध लगाना। एक और बात है, नोटा का परसेंटेज बाकी राज्यों से ज्यादा है Chhattisgarh में, और आम आदमी पार्टी का जो काम करने का तरीका धीरे धीरे वोट काटना, और नुकसान जो ज्यादा होता है वो कांग्रेस को होता है। क्या आपको लगता है कि आम आदमी पार्टी उसी तरह धीरे दबे पांव काम कर रही है?
Chhattisgarh में जो दो दलीय व्यवस्था थी शुरू से ही, भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी, इस तरह से सरकारें बनती रही हैं।
हाँ।
मुझे नहीं लगता कि इस चुनाव में भी किसी तीसरे दल को बहुत ज्यादा फायदा होगा। या तो सरकार कांग्रेस की रहेगी या तो फिर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। यही यही चीजें इस बार भी होने वाली है। और ये जो तीसरी पार्टी, जैसे आप आम आदमी पार्टी की बात करते हैं या फिर और भी जो दूसरे जो दल है अपना हाथ आजमाने की कोशिश की Chhattisgarh में, तो वो वोट तो काट सकते हैं, वोट तो कुछ ना कुछ काटेंगे, उतना कुछ ना कुछ वोट तो मिलेगा क्योंकि चुनाव लड़ रहे हैं तो, लेकिन वोट मिल सकता है, पर वो सरकार को प्रभावित कर सके या सरकार बना सके या
हाँ। ठीक। नहीं, ये बात सही है, लेकिन वो मैं मैं परसेंटेज की बात कर रहा हूं। पिछले बार जैसे जोगी कांग्रेस और बसपा इन्होंने मिलकर चुनाव लड़ा तो कई सीटों पर इन्होंने पेंच फंसा दिए। इस बार गोंगपा भी एक तरह से अपना दम दिखा रही थी, बसपा अपना दम दिखा रही है, और आम आदमी पार्टी धीरे ही सही पर इनकी रफ्तार बढ़ रही है, ये मेरा कहना।
जी।
और नुकसान कांग्रेस को होता है इसका।
स्वाभाविक सी बात है, वो लगातार काम कर रहे हैं कि लगातार आप किसी जगह पे आप लगातार काम करें, चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो देखिए एक समय तो अब तो पंजाब में तो उनकी सरकार बनी गई है आम आदमी पार्टी की, तो लगातार वो काम करते रहते हैं।
हाँ।
उनके पास दो दो सरकारें हैं, अब उनके पास पैसे की भी कमी नहीं है, अब वो बेहतर तरीके से उनके पास संसाधन है, बेहतर तरीके से काम करने की स्थिति में है।
ठीक।
लेकिन देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जो आप बात कर रहे थे, जैसे पिछले समय जोगी जी की पार्टी की बात कर रहे थे, तो उस समय आपको याद रखना चाहिए कि जोगी जी उस समय जीवित थे, तो जोगी जी की मृत्यु के बाद, उनकी दुखद मृत्यु के बाद अब उनकी पार्टी हाशिए पे चली गई है, अब उतना ज्यादा उनके में वो दम नहीं रहा है जोगी जी की पार्टी में।
हाँ। ठीक ठीक।
गोगपा दिनों से यहाँ पे चुनाव लड़ रही है, बसपा भी यहाँ पे चुनाव लड़ रही है, तो ठीक है अगर इन सब पार्टियों को एक आध दो सीट मिल जाए तो वही है, लेकिन जो, जो मुख्य जो टक्कर है Chhattisgarh में वो कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच में।
ठीक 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 ठीक। ठाकुर साहब, अभी मुझे जोगी कांग्रेस का जिक्र आया, एक सवाल याद आ गया। कोटा सीट को लेकर, कोटा सीट को लेकर क्या लगता है? वो कांग्रेस की भी सीट है और रेणु जोगी भी वहां से लगातार रही हैं, कोटा सीट, ठाकुर साहब।
देखिए ललित जी, एक बात क्लियर कर देता हूँ, जब यहाँ पे जोगी कांग्रेस का जन्म Chhattisgarh में हुआ तो उस दौरान आप देखेंगे चाहे अजीत जोगी जी हो, अभी तो दिवंगत हो चुके हैं, देवतुल्य हो चुके हैं, चाहे देवव्रत जी हो, वो भी दिवंगत हो चुके हैं, या आपका रेणु जोगी जी हो या धर्मजीत जी, इनकी पहचान इस पूरे प्रदेश में कांग्रेस के नेता के बतौर थी, उसका ही इनको लाभ मिला था।
हम्म। हाँ।
जोगी जी कांग्रेस के सिंबल या जोगी कांग्रेस किसी लाभ नहीं मिला था। और इस बार कोटा सीट जो परंपरागत कांग्रेस की सीट रही है वो मैं निश्चित तौर पर कांग्रेस के प्रत्याशी ही जीत वहां पर दर्ज कराएंगे और पंजे छाप पे जनता ने मुहर लगाया है।
ठीक ठीक ठीक। चलिए राजीव जी बहुत देर से चर्चा में बैठे हुए हैं, खामोश से बैठे हुए, मेरे ख्याल से कुछ एनालिसिस कर रहे हैं। राजीव जी, बड़ा संयोग रहा इस बार कि जहां जहां बीजेपी को जरूरत थी वहां अमित जोगी ने बहुत मेहनत की। यह संयोग था, प्रयोग था या कुछ और?
नहीं नहीं नहीं, देखिए ये कांग्रेस, कांग्रेस भाई जोगी कांग्रेस बना किससे? कांग्रेस के अंदर फूट से। और अभी मेरे मित्र कह रहे थे कि कोई फर्क नहीं पड़ता, तो पिछले बार जोगी कांग्रेस ने 5 सीटें लाई, तो क्या मतदाता इतने मूर्ख है कि पंजा छाप और उड़ता हुआ जो उनका सिंबल है उसमें फर्क नहीं कर सकते? सब मालूम है मतदाताओं को, उन्होंने उनको दिया, वोट दिया, उन्होंने भाजपा को दिया, उन्होंने कांग्रेस को दिया। और इस चुनाव में भारत, भारतीय जनता पार्टी तो अपना परचम लहराएगी, कांग्रेस को अपने भीतर घातियों से भी परेशानी होगी। और कांग्रेस का बहुजन समाज पार्टी एक बहुत, जिनका जो दलित बंधुओं के बीच में अपनी एक अच्छी पैठ है और वो परंपरागत रूप से पहले कांग्रेस के वोटर थे, वो वोट भी कांग्रेस के लिए बहुत खतरनाक हो चुके हैं। और कांग्रेस पार्टी अगर हारेगी तो अजीत जोगी जी की पार्टी भी है, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी और बहुजन समाज पार्टी, ये कांग्रेस के वोट के प्रतिशत को काफ़ी खतरा है और उसको चोट करेगी।
चलिए, आपने इतना गहरा वो आपने बताया, सबका नाम आपने ले लिया, तो राजीव जी एक, एक आंकड़ा दे दीजिए, आप तो मतलब एक्सपर्ट है आपकी पार्टी।
और भारतीय जनता पार्टी का अपना मतदाता वर्ग है।
सब सहयोगी है ना इनके,
<laughs> मैं आ रहा हूं ठाकुर साहब, एक आंकड़ा तो बता दीजिए चक्रवर्ती साहब। जैसे कई नेता कहते हैं कांग्रेस के अब की बार पचहत्तर पार, चक्रवर्ती साहब कोई आंकड़ा बताएंगे, कोई दावा?
सब इनके सहयोगी हैं सब इनके।
<laughs> नहीं, देखिए, अभी जो हमारा दावा है कि तिरपन सीटें हमें दिख रही है और ऐसी भी दस सीटें हैं जहां पर कश्मकश है, कांग्रेस भी जीत सकती है और हम भी जीत सकते हैं। जो पोलिंग बूथ के आखिरी समय तक जो मतगणना होती है उसकी गणना आखिरी तक होगी।
हम्म
अभी तिरपन से पचपन सीटें हमें दिख रही है और बाकी दस सीटें फंसी हुई है। ये मैं नम्रता से स्वीकार करता हूँ, मैं हवा हवाई बात नहीं करता, पचहत्तर पार अस्सी पार वो अतिशयोक्ति की बात नहीं करता, और मैं बिल्कुल जमीनी हकीकत बता रहा हूँ।
जी ना ना ना, चक्रवर्ती साहब, सिलसिला आपकी पार्टी से शुरू हुआ था, अब की बार इतने पार, ये तो आप लोग के फेवरेट डायलॉग है।
तो वो नहीं, देखिए, हमने बहुत काम किया था ललित जी, हमने बहुत काम किया था, हमें विश्वास था, ठीक है।
ठाकुर साहब फाइनल का एक कमेंट ले लेता हूं मैं आपसे प्लीज। ठीक
वो, वो, नहीं नहीं, उसको भी हम नम्रता से स्वीकार करते हैं, उस हार को भी, लेकिन आज की जीत को भी मैं नम्रता से स्वीकार करता हूँ
ललित जी, ललित जी, ललित जी,
जी जी,
जो तीन तारीख को हमको मिलने वाली है, जनता जनार्दन का आशीर्वाद।
ललित जी, पंद्रह साल में पंद्रह सीट में सिमट गए।
आ रहा हूं, आ रहा हूं आपके पास ठाकुर साहब प्लीज। <laughs> जी बोलिए ठाकुर साहब प्लीज।
नहीं, तीन जनादेश भी मिला ठाकुर साहब।
ललित ललित जी सुनिए ना, ललित जी पंद्रह साल सुनिए ना, पंद्रह साल के कुशासन भ्रष्टाचार में पंद्रह सीट में सिमट गए।
नहीं नहीं ठाकुर साहब, तीन जनादेश भी तो मिला।
2003, 2008 और 2013 में कभी 50 के ऊपर आंकड़ा नहीं पहुंच पाया।
हाँ
इस बार तेरह सीट, तेरह सीट बचा लिए, बड़ी बात है।
नहीं तो नौ मतदाता जुड़े हैं।
और हवा हवाई बात करना भाजपा नेताओं का चरित्र है।
नहीं नहीं, हवा हवाई बात नहीं है।
देखिए ना, मोदी की गारंटी लेकर आए, हवा में उड़ गया, कूड़ेदान में चला गया, नाली में चला गया, सड़कों में चला गया।
अरे नहीं नहीं, भूपेश जी की गारंटी को लोग याद कर रहे हैं,
तो हवा हवाई बात तो भाजपा
ठीक ठीक।
छत्तीस बिंदुओं को याद कर रहे हैं ठाकुर साहब,
भाजपा नेता हवा हवाई बात ना करे ना,
नहीं नहीं, मेरा
वो छत्तीस
तो ये राजनीति
ख्याल है
बिंदुओं का क्या हुआ?
किसमें करेंगे?
सियासी ताप चढ़ने, ताप चढ़ने में थोड़ा वक्त
झूठ बोलेंगे, हवा हवाई बात करेंगे।
हमारी मोदी जी की
लग गया।
ये
गारंटी
मैं, मैं संजीव सर, नहीं प्लीज मैं
तेरह सीट बचा ले, बड़ी बात होगी,
ठीक है।
आपको रोक रहा हूं, प्लीज आपको रोक रहा हूं।
तेरह सीट।
संजीव सर तीस सेकंड में फाइनल कमेंट आपका प्लीज।
कहना है कि जिसकी भी सरकार बनेगी वो स्पष्ट बहुमत की सरकार बनेगी। हैंग असेंबली की बात जगह पे कुछ कुछ लोग बोल रहे थे, तो वो मुझे नहीं लगता स्पष्ट बहुमत आएगा, चाहे कांग्रेस आए चाहे बीजेपी आए, जो भी आए, स्पष्ट बहुमत की सरकार।
ठीक ठीक, चलिए चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। कम वक्त में भी बहुत अच्छी चर्चा हुई और मेहमानों को ज्यादा रोकना टोकना भी नहीं पड़ा। मेहमान थके हुए हैं दरअसल, लगातार कैंपेनिंग उनकी हुई है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। तो दावों को लेकर यह चर्चा हम लगातार कर रहे थे और ये दावे इस तरह के चलते रहेंगे। इस प्रस्तुति में इतना ही, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।